आप पहले लेसन यानि Computer Basics में सीख चुके हैं कि Computer Hardware क्या है? Computer के मुक्तलिफ इससे, जिनको हम छू या पकड़ सकते हैं, Hardware कहलाते हैं. Computer Hardware से मुतालिख बहुत सी Devices के बारे में आप पहले ही जान चुके हैं, जैसे के Mouse, Keyboard और Output Devices वगेरा. अब आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो के एक डिबबे की मानित नजर आ रहा है, असल में बड़ी मुफीद चीज़ है, इसे System Unit कहते हैं. System Unit में Computer का हर वो हिस्सा लगा होता है, जो इसको चलाता है, इसके मुख्तलिफ हिस्सों को कंट्रोल करता है, और Computer इस्तमाल करने वालों को मुख्तलिफ फिसिलिटीज या सहूलियात वराहम करता है. इसको Computer की Casing या Covering भी कहते हैं. इसे Casing इसलिए कहा जाता है, क्यूंकि ये Computer के अंदरोनी हिस्सों को ढाप कर रखता है, और उन्हें हर किस्म के बेरोनी दबाव से बचाता है. आए हम System Unit को कुछ तफसील से देखते हैं. ये एक आम System Unit है. जो किसी भी सताह पर आसानी से खड़ा किया जा सकता है. ऐसे System Unit की Casing को Tower Casing कहते हैं. हो सकता है कि आपके Computer की Casing इससे मुख्तलिफ हो, और इसमें लगी हुई चीजों की जगा भी मुख्तलिफ हो. मगर काम सबका एक ही है. System Unit के सामने वाली साइट पर आपको ये कुछ Lights और Buttons नजर आ रहे हैं. System Unit पर लगे मुख्तलिफ Buttons में से ये Button, Power Button कहलाता है. इस Button की मदद से Computer को On या Off किया जाता है. इसको On करने के लिए इस Button को उंगली से दबाते हैं. देखिए, अब ये Computer On हो रहा है और फिर इसको दुबारा दबाने से Computer Off हो जाता है. दूसरा Button Restart Button कहलाता है. Restart के माइनी किसी चीज़ को दुबारा शुरू करने के हैं. इस Button को दबाने से Computer पहले Off होता है और फिर खुद से On हो जाता है. ये देखिए, इस वक्त आप स्क्रीन पर Computer देख रहे हैं, जो के On है. अब हम इसके Restart Button को दबाते हैं. आपने देखा के Button दबाते ही Computer Off हो गया है और फिर दुबारा से Start हो रहा है. System Unit पर लगी हुई Lights ये बात जाहिर करती हैं कि Computer चल रहा है या नहीं और चल रहा है तो इस पर कोई काम हो रहा है या नहीं. ये एक CD Drive है. CD-ROM System Unit के इस हिसे में डाल कर इस्तेमाल की जाती है. CD-ROM के बारे में आप पहले ही जान चुके हैं. इसके नीचे लगे हुए छोटे से बटन को दबाने से इस Drive का ट्रे बाहर आ जाता है. CD को CD Drive के ट्रे पर इस तरहा रखा जाता है. और दुबारा इसी बटन को दबाने से CD Drive के अंदर इंसर्ट हो जाती है. CD को ड्राइव से बाहर निकालने के लिए भी यही बटन दबाया जाता है इसको दबाने से ट्रे बाहर आ जाता है और हम CD उठा कर बटन दोबारा दबा देते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं फ्लॉपी डिस्क भी आपके लिए कोई नई चीज नहीं है इसे भी इस्तैमाल के लिए सिस्टेम यूनिट के सामने वाले हिस्थे में लगाया जाता है जिसे फ्लॉपी ड्राइव कहते हैं फ्लॉपी को इंसर्ट करने का तरीका यह है कि आप इसको पिछली तरफ से पकड़ कर ड्राइव में डालें दूसरी तरफ से डालना गलत है और आप इसको अंदर की तरफ दबा कर ड्राइव में इंसर्ट कर दें फ्लॉपी ड्राइव के साथ लगे इस चोटे से बटन को दबाने से फ्लॉपी बाहर आ जाती है इस वक्त आप सिस्टम यूनिट की बेरूनी साइड पिछली तरफ से देख रहे हैं जिस तरह तीवी और दीगर बिजली से चलने वाली अश्या को बिजली के सौकित्स में लगाया जाता है इसी तरह कम्प्यूटर की इनपुट, आउटपुट डिवाइसेज, मसलन माउस या कीबोर्ड जो के सिस्टम यूनिट से बाहर होती हैं को यहां लगाया जाता है इनको पोर्ट्स कहते हैं जो इस वक्त आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कम्प्यूटर को चलाने के लिए बिजली की जरूरत होती है लेहाजा सबसे पहला सौकिट जो आप इस वक्त देख रही हैं वो कम्प्यूटर को बिजली फराहम करने के लिए ही इस्तमाल होता है इसको पावर कनेक्टर कहते हैं वो तार या केबल जिसके जरिये कम्प्यूटर को बिजली फराहम की जाती है इसको पावर केबल कहते हैं इस केबल का प्लग बिजली के स्विच बोर्ड में लगाते हैं इस केबल का दूसरा सिरा कम्प्यूटर में इस तरह लगता है जिस तरह सिस्टम यूनिट को चलाने के लिए बिजली की जरूरत होती है इसी तरह मॉनिटर को चलाने के लिए भी बिजली की जरूरत होती है इसके लिए भी पावर केबल इस्तमाल की जाती है और एक सिरा system unit के इस socket में लगाया जाता है हो सकता है कि आपके monitor की power cable direct बिजली के switch में लगती हो अब आप जो port देख रहे हैं इसे keyboard port कहते हैं और ये port keyboard को system unit से connect करने के लिए इस्तमाल की जाती है ये देखिए इसको इस तरह से connect किया जाता है इसके बिलकुल साथ जो port आप देख रहे हैं इसको mouse port कहते हैं mouse की pin को इसमें लगाने से computer mouse के साथ connect हो जाता है इससे इस तरह लगाते हैं कुछ computers में mouse की pin इस तरह की भी होती है ये ports जो आप अब देख रहे हैं इनको USB ports कहते हैं यानि universal serial bus बहुत सी input और output devices मसलन वेब कैम इनहीं ports से attach होती हैं इस lesson में हमने hardware और computer के दीगर आहम हिस्सों के बारे में मालूमात हासल की हैं मसलन system unit और उसके सामने लगी lights और buttons फिर आपने system unit की पिछली तरफ लगी मुक्तलिफ किसम की ports के बारे में जाना जिसमें serial, parallel, USB, RJ11 jacks और pin sockets शामिल हैं इसके बाद आपने drive bay को देखा जहां मुक्तलिफ storage devices लगाई जाती हैं आपने system unit के अंदर लगी हुई power supply को देखा फिर आपने motherboard और उस पर लगी दूसरी चीजें cards, slots, RAM slots, processor और उस पर लगे fan को देखा जारे में जारे मुक्तलिफ लगव हैं